Welcome to our channel KV360। ये है क्लास थर्ड की हिंदी की बुक न्यू बुक वीणा, और इसमें आज हम करेंगे इसका दूसरा पार्ट जो कि है चींटी, और ये की एक कविता है। तो चलिए इसको देखते हैं। इस वाली वीडियो में हम क्या करने वाले हैं। सबसे पहले इसको पढ़ने वाले हैं, पठन करेंगे। इसमें जो नए शब्द आए हैं उनको देखेंगे। उसके बाद उन शब्दों के शब्दार्थ यानी कि जो शब्द हैं उनके अर्थ समझेंगे, पाठ का समझना यानी इस पाठ को समझेंगे, और उसके बाद में लास्ट में हम इसके प्रश्नोत्तरों को करेंगे। तो आराम से ध्यान से इसको पढ़ेंगे। ये चींटी एक कविता है जिसमें चींटी किस तरह मेहनत करती है उसके मेहनत को बताया गया इस कविता में। तो चलिए इसको पढ़ते हैं। हर पल चलती जाती चींटी, श्रम का राग सुनाती चींटी, कड़ी धूप हो या हो वर्षा, दाना चुनकर लाती चींटी। सचमुच कैसी कलाकार है, घर को खूब सजाती चींटी, छोटा तन पर बड़े इरादे, नहीं कभी घबराती चींटी, नन्हे नन्हे पैर बढ़ाकर पर्वत पर चढ़ जाती चींटी, काम बड़े करके दिखलाती, जहाँ कहीं अड़ जाती चींटी। मेहनत ही पूजा है प्रभु की, हमको यही सिखाती चींटी। तो ये छोटी सी कविता है चींटी के बारे में, चींटी की मेहनत के बारे में है, और ये लिखी है प्रकाश मनु जी, इसके लेखक हैं, या जो लेख कविता के लेखक होते हैं उसको रचयिता भी बोलते हैं। तो चलिए इसको तो हमने पढ़ लिया है। अब इसमें जो नए शब्द आए हैं उनको समझते हैं, कौन-कौन से हैं देखते हैं, उसके बाद उनके शब्दों के अर्थ देखें। तो इसमें जो शब्द आए हैं, पहला नया शब्द है श्रम मतलब मेहन-, मेहनत, राग, कड़ी, चुनकर, कलाकार, सजाती, तन, इरादे, घबराना, पर्वत, अड़। ये सारे नए शब्द आए हैं। अब इनके मतलब समझते हैं, इनके अर्थ समझते हैं। राग मतलब श्रम मतलब मेहनत, मेहनत। उसके बाद राग, राग मीन्स गाना, सॉन्ग। फिर कड़ी मतलब कड़ी धूप, कड़ी धूप मतलब तेज, तेज धूप होती है उसको कड़ी मतलब तेज होता है। फिर चुनकर, चुनकर मतलब ढूंढकर, ढूंढना। कलाकार, आर्टिस्ट, किसी काम को अच्छे से करने वाला, किसी काम को, काम को अच्छे से करने वाला, अच्छे से करने वाला। फिर है सजाती, सजाना मतलब डेकोरेट। फिर है तन, तन मतलब शरीर। फिर उसके बाद है इरादे, इरादे किसी काम को करने की इच्छा, काम को करने की इच्छा। फिर आगे घबराना, डरना या परेशान होना। पर्वत, पहाड़। फिर अड़ना, किसी काम को, किसी काम को पूरा करके मानना, पूरा करना या पूरा करके मानना। तो ये इसके शब्दार्थ हो गए। चलिए इस कविता को समझते हैं। हर पल चलती जाती चींटी। चींटी क्या करती है? हर टाइम हर समय चलती रहती है, श्रम का राग सुनाती चींटी। और जो चींटी है वो क्या करती है? इस तरह चलती रहती है, श्रम करती रहती है कि लोगों को भी प्रेरित करती है, प्रेरणा देती है कि हर टाइम हमें क्या करना चाहिए, अपना काम मन से करना चाहिए। कड़ी धूप हो या वर्षा हो, चाहे कड़ी धूप हो, कितनी भी तेज़ धूप हो या कितनी भी तेज़ बारिश हो रही हो, दाना चुनकर लाती चींटी। और चींटी क्या करती है? अपना दाना, अपना भोजन लेकर आती है, चाहे कुछ भी हो जाए उसे अपना खाना लेकर आती है। सचमुच कैसी कलाकार है और वो कितनी अच्छी कलाकार है, मतलब हर एक काम को इतने अच्छे से करती है। घर को खूब सजाती चींटी और वो अपने घर को भी अच्छे से सजा सजाती है। छोटा तन पर बड़े इरादे। आप लोगों ने देखा होगा चींटी कितनी छोटी होती है चींटी, लेकिन फिर भी वो अपना जो भी काम होता है स्वयं करती है और उसके इरादे कैसे होते हैं? बड़े इरादे होते हैं। मतलब वो छोटे उसका शरीर होता है और लेकिन उसके इरादे कैसे होते हैं, काम करने की जो इच्छा होती है वो काफ़ी प्रबल होती है, काफ़ी बड़ी होती है। नहीं कभी घबराती चींटी। और चींटी किसी भी काम करने से कभी नहीं घबराती, किसी भी काम करने से डरती नहीं है, किसी भी काम करने से परेशान नहीं होती है। नन्हे नन्हे पैर बढ़ाकर, आप लोग देख रहे हैं चींटी इतनी छोटी होती है तो उसके पैर कितने छोटे होंगे, पैर और छोटे हो जाते हैं। पैर बढ़ाकर पर्वत पर चढ़ जाती है और इतने छोटे पैर होने के बाद भी वो कहाँ चढ़ जाती है? पर्वत पर, पहाड़ पर चढ़ जाती है। काम बड़े कर करके दिखलाती। इतनी छोटी चींटी होने के बाद भी वो क्या करती है? बड़े बड़े काम करके दिखलाती है। जहाँ कहीं अड़ जाती चींटी और अगर ठान ले तो कोई भी बड़ा बड़ा काम कर सकती है। मेहनत ही पूजा है प्रभु की, हमको यही सिखाती चींटी। और चींटी इतनी मेहनत करती है और इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि मेहनत करना ही सबसे बड़ी पूजा है और हमें चींटी से ये सब सीखना चाहिए। चींटी से हमें ये सब सीखने को मिलता है कि मेहनत ही सब पूजा है। इस तरह हमने देखा चींटी किस तरह से छोटी होने के बाद भी बड़े बड़े काम कर जाती है और हमें भी उससे मेहनत करना सीखना चाहिए, अपने काम को अच्छे से करना सीखना चाहिए। तो ये इसका मतलब हमने समझ लिया इस पोएम का, कविता का। अब आगे देखते हैं इसके जो प्रश्न उत्तर आए हैं उसको समझते हैं और इसमें जो भी एक्सरसाइज है उसको भी करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बातचीत के लिए, यानी कि सबसे पहले प्रश्न उत्तर हैं। आपने अपने आसपास घर और विद्यालय में कौन कौन से जीव जंतु देखे हैं? तो आपने जो भी जीव जंतु अपने आसपास या घर के विद्यालय के कहीं भी देखे होंगे उनके नाम बताने हैं। तो इसमें लिखेंगे मैंने अपने आसपास आसपास गाय, बैल, कुत्ता, बिल्ली, चूहा, तोता, मैना आदि जीव जंतु देखे हैं, जीव जंतु देखे हैं। आपने इनके अलावा जो भी देखे हैं उनको भी लिख सकते हैं। फिर अगला प्रश्न है, आपने सबसे छोटा कौन सा कीट देखा है और कहाँ देखा है? तो आपको अब बताना है कि आपने सबसे छोटा कीड़ा कौन सा देखा है, उसका नाम बताना। तो सबसे छोटा कीड़ा कौन सा? मैंने तो बस चींटी देखी है सबसे छोटी, तो इसमें उत्तर इसका हो जाएगा मैंने सबसे छोटा कीट चींटी को चींटी को देखा है देखा है। और कहाँ देखा है? चींटी को चींटी को मैंने अपने घर, बगीचे और विद्यालय में देखा है। तो आपने जहाँ कहीं भी देखा उसका बता सकते हैं। इसके अलावा जो भी दूसरा अगर कीट आपने देखा, कीड़ा देखा तो उसका भी नाम लिख सकते हैं। फिर आगे है अगला प्रश्न, आपने चींटी के अतिरिक्त और कौन-कौन से श्रम करने वाले जीव देखे हैं? तो चींटी तो मेहनत करती है, श्रम करती है, इसके अलावा भी कुछ जीवों को आपने देखा होगा तो उनको आपको उनका नाम लिखना है। तो इसमें लिखेंगे मैंने चींटी के अलावा श्रम करने वाले जीवों में गाय, बैल, गधा, घोड़ा या घोड़े को देखा है देखा है। अगला प्रश्न है, नन्ही चींटी के बारे में अपना कोई अनुभव बताइए। तो आपको आपने नन्ही चींटी देखी होगी, उसके साथ आपको कोई अगर अनुभव जुड़ा हुआ है तो उसको बता सकते हैं। तो चलिए इसमें मैं अपना बताता हूँ। एक बार मैं बैठा था और अचानक मुझे एक चींटी ने काट लिया। इसके अलावा और भी कुछ हो सकता है। एक तो ये होगा, दूसरा एक बार मैंने चींटी का एक झुंड देखा और मैंने उनके पास आटा डाल दिया। तो इस तरह जो भी आपका अनुभव है वो लिख सकते हैं। फिर देखते हैं कविता से आगे। नीचे कुछ वस्तुओं के चित्र बने हैं, बताइए चींटियों किसे खाना चाहेंगी, उस पर चिन्ह लगा, स्माइली इस तरह का फेस बनाना है। तो चींटी इसे खाना चाहेगी, लड्डू खा खाती है तो इसको बना देंगे, करेला नहीं खाती है, गेहूं का दाना भी खाती है तो यहाँ पर ये फेस बना देंगे स्माइल वाला। चीनी भी खाती है, शहद, चींटी शहद भी खा सकती है क्योंकि मीठा होता है। फिर पत्तियाँ, पत्तियाँ नहीं खाती हैं। आगे देखते हैं, निम्नलिखित पंक्तियों को पूरा कीजिए। घर को, पर्वत को, दाना चुनकर, श्रम को, श्रम का राग। तो ये एक पंक्तियाँ हमारे इस कविता से ली गई हैं, अब इसको हमें पूरा करना है। तो घर को खूब सजाती चींटी, खूब सजाती चींटी, पर्वत पर चढ़ जाती चींटी, चढ़ जाती चींटी, दाना चुनकर लाती चींटी, श्रम का राग सुनाती चींटी, चींटी। चलिए ये हो गया। फिर आगे देखते हैं, कविता के अनुसार चींटी हमको क्या-क्या करना सिखाती है, लिखकर बताइए। तो कविता को हमने पढ़ा, समझा, अब, अब आपको बताना है कि कविता से हमें क्या सीखने को मिला कि चींटी हमें क्या-क्या सिखाती है। तो पहला तो हो गया मेहनत करना, मेहनत करना। दूसरा हो गया अपना खाना स्वयं ढूंढना, ढूंढना। फिर ये हो गया कभी नहीं घबराना, मेहनत, मेहनत ही पूजा है, पूजा है। ये भी हमें कौन सिखाता है? चींटी। आगे भाषा की, भाषा की बात, कविता में चींटी को क्या-क्या कहा गया है? एक तो कलाकार हो गया, बड़े इरादे वाली, इरादे वाली, अपने काम पर अड़ने वाली, काम पर अड़ने वाली, मेहनत करने वाली है मेहनती, मेहनती। फिर इसके बाद है कितनी बार कविता में चींटी शब्द आया है, इन्हें गिने और उतनी चींटियां बनाकर इस पंक्ति को पूरा करें। तो चलिए देखते हैं। चींटी ये रहा, ये रहा चींटी, ये रहा चींटी, ये चींटी है, चींटी, चींटी चींटी चींटी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ बार आया है चींटी का। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर आठ बार चींटी बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ऐसे करके आपको यहाँ पर चींटियाँ बनानी है। दो पहले से बनी है, आपको छः और बनानी है। तो ये आप कर लेंगे। फिर आगे देखते हैं, आइए चींटी कविता को आगे बढ़ाते हैं। चीनी का दाना दिख जाए उसको लेने जाती चींटी। फिर इसके आगे आपको कुछ पंक्तियाँ लिखनी है, आपके मन से जो भी आपके मन में आता है उसको लिख। मिट्टी को मिट्टी को खोद कर अपना घर बनाती चींटी, बनाती चींटी। इस तरह से आपको जो भी मन में आ रहा है उसको लिख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं शब्दों की तुकबंदी। दाना, दाना का तुकबंदी वाला शब्द है, गाना के जैसा शब्द कौन सा है? गाना। धूप का क्या होगा? सूप। कड़ी का क्या होगा? पड़ी। राग का साग। फिर चींटी से भेंट। आपके घर के कई कोनों में चींटी आती जाती है। एक दिन वह आपको रोककर आपसे कुछ कहती है। आपके और उसके बीच में क्या-क्या बातें होंगी, हुई होंगी, लिखिए। तो आपको थोड़ा सा इसमें क्या करना है, एज्यूम करना है कि आप चींटी से बातें कर रहे हैं तो आपके और उसके बीच में क्या बातें होंगी। तो चलिए सबसे पहले आप, आप बोलते हैं नमस्ते चींटी, आज आप अकेली आई हैं। तो चींटी क्या बोलेगी, ये आपको लिखना है, सोचना है। तो चींटी बोलेगी नमस्ते, नमस्ते, हाँ, आज मैं, आज मैं अकेली आई हूँ। फिर आप उससे क्या पूछेंगे, यहाँ पर लिखना है। फिर आप पूछेंगे या जो भी पूछना चाहते हैं वो पूछ सकते हैं। मैं क्या पूछूंगा, क्या आप आज मेरे साथ खेलेंगी, खेलेंगी? तो चींटी बोलेगी नहीं, अभी मुझे बहुत काम है, मैं कल आऊँगी, मैं कल खेलने आऊँगी, खेलने आऊँगी। चलिए ये हो गया। आगे चींटी और हाथी की छुपन छुपाई, एक छोटी सी कहानी है दो चार लाइनों की।
इसको पढ़ते हैं। चींटी और हाथी क्या करते हैं? छुपन छुपाई खेलते हैं। चींटी और हाथी छुपन छुपाई खेल रहे हैं। चींटी को एकदम पता चल जाता है कि हाथी कहाँ छुपा हुआ है। हाथी का शरीर बड़ा है ना, क्योंकि दोनों क्या खेलते हैं? छुपन छुपाई खेलते हैं। छुपन छुपाई में एक छिपता है, दूसरा ढूंढता है। तो हाथी क्या है? हाथी का शरीर कैसा होता है? बड़ा सा होता है। और तभी हाथी को, चींटी को पता चल जाता है कि हाथी कहाँ छिपा हुआ है, क्योंकि बड़ा शरीर है और वो दूर से दिख जाएगा, तो ये पेड़ के पीछे छिपा हुआ है। फिर क्या होता है, अब चींट हाथी की बारी है ढूँढने की और चींटी को ढूंढता है वो। चींटी एक मंदिर के भीतर छिपती है तो हाथी भी उसे एकदम ढूंढ लेता है। बताइए हाथी को कैसे पता चला कि चींटी मंदिर के पीछे, मंदिर में छिपी है? तो आपको इसका उत्तर बताना है कि आखिर कैसे ढूंढा। तो हम जब मंदिर में जाते हैं तो चप्पल बाहर उतारते हैं, तो ऐसे ही उसने क्या देख लिया, हाथी ने उसकी चींटी की चप्पलों को देख लिया था, उसने मंदिर के बाहर उतार दिया था। तो ये था आज का पाठ जिसमें हमने देखा, हमने पढ़ा चींटी कविता को, उसके बाद नए शब्द देखे, शब्दों के अर्थ समझे, पाठ को समझा और उसके प्रश्नोत्तर जो भी थे उनको किया। तो पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.